नमस्ते दोस्तों, BATA MOSHLA channel के travel vlog में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। होपफुली आप सभी अच्छे हैं। आज मैं अपने चैनल BATA MOSHLA में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ब्लॉग शेयर करने वाली हूँ। आज का मेरा travel व्लॉग होने वाला है भुवनेश्वर का फेमस sisir saras mela 2013 के बारे में। तो ये exibition कहाँ पे हो रहा है, कैसे आप यहाँ पे पहुँच सकते हो, कितने दिन तक ये exibition है या फिर मेला है, इसके बारे में पूरा फुल इन्फॉर्मेशन मैं अपने वीडियो में शेयर कर दूँगी। तो ये सब कुछ जानने के लिए आप मेरे साथ मेरी इस वीडियो में बने रहिए। तो 26 जनवरी को, जिस दिन इंडिपेंडेंस डे था और बसंत पंचमी भी था, उस दिन मैं और मेरे हस्बैंड पहुंच गए थे ये exibition या फिर मेला देखने के लिए। जितना एक्सपेक्ट किया था उससे कहीं गुना ज़्यादा ये खूबसूरत था। इंडिया का हर एक स्टेट का स्टॉल यहाँ पे था। मतलब आप वेस्ट से लेके ईस्ट तक, नॉर्थ से लेके साउथ तक, हर स्टेट का कुछ ना कुछ स्टॉल यहाँ पे था। जो स्टेट का मतलब चीज़ अच्छा है या फिर फेमस है, उसी चीज़ का स्टॉल यहाँ पे था। अगर आप वीडियो को अच्छी तरह से देखोगे, आगे देखते रहोगे तो आपको होपफुली अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो यहाँ पे उड़ीसा का एक स्टॉल था जहाँ पे बचपन के जो यादें हैं हम लोगों के साथ जुड़े हुए, वो मुझे मिला। मतलब यहाँ पे कैंडीज़ जो हम बचपन पे खाते थे, उसके बाद खाने के बाद जो हाजमे की गोली खाया जाता है या फिर अनारदाना, हाजमे की चीज़ें, ये सब अवेलेबल थे, चटर मटर थे। तो मुझे ये स्टॉल बहुत ही पर्सनली बहुत ही पसंद आया क्योंकि यहाँ से बचपन के बहुत सारी यादें जुड़े हुए थे। तो आप यहाँ से ख़रीद सकते हैं, बहुत ही रीज़नेबल प्राइस है, अच्छे क्वालिटी का चीज़ यहाँ पे बिक रहा था। उसके बाद ये पौंडीचेरी का एक दुकान दिखा जहाँ पे उस जगह का हैंड क्राफ्ट या फिर हैंडमेड चीज़ बिक रहे थे। उसके बाद आपको ये flower वास के बहुत सारे दुकान मिलेंगे। ये जो भी exibition हो रहा है ना, इसके साथ साथ भुवनेश्वर में कोलिंगो स्टेडियम में 29 जनवरी तक इंटरनेशनल हॉकी टूर्नामेंट भी हो रहा है। तो इसी वजह से ये fair में या फिर exibition में एक छोटा सा प्लेग्राउंड बनाया गया है जहाँ पे बच्चे से लेके बड़े तक ऐसे हॉकी स्टिक और बॉल लेके तस्वीर खींच सकते हैं। तो आप चाहे तो आप भी खींच सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो स्टॉल वगैरह लगे हुए थे कपड़ों के, हम वो सब घूम घूम के देख रहे थे। ये एक सर्दियों में पहनने वाले जो कपड़े होते हैं उसका एक स्टॉल था। उसके पास में ही एक महाराष्ट्र का स्टॉल था जहाँ पे आपको भगवान के जो पूजा की चीज़ होते हैं वो वगैरह आपको मिल जाएंगे। तो आप देखते रहिए, होपफुली आपको अच्छा लगेगा। और मैं बीच बीच में आपको इन्फॉर्मेशन देती रहूँगी कौन से स्टॉल का क्या क्या चीज़ यहाँ पे अच्छा है, आप देख सकते हो। तो ये बेसिकली एक महाराष्ट्र का स्टॉल था। ये यहाँ पे डेकोरेटिव आइटम बहुत अच्छे मिल रहे थे, ये हैंड क्राफ्ट थे बेसिकली। उसके बाद हम चले गए थे पंजाब के एक स्टॉल में जहाँ पे सूट्स वगैरह बहुत ही खूबसूरत मिल रहे थे। ये पूरा लड़कियों का जो सूट्स होता है, चूड़ीदार होता है, उसका जो पीस होता है वो सब कपड़ा वगैरह बिक रहा था। रीज़नेबल प्राइस था, कुछ कुछ हाई रेंज में भी था, जैसा काम वैसा प्राइस। उसके बाद यहाँ के पास में हरियाणा का एक स्टॉल था, यहाँ पे भी कपड़ा वगैरह मिल रहा था। उसके बाद यहाँ पे तेलंगाना का एक स्टॉल जहाँ पे गमछा मिल रहा था, शायद वहाँ का गमछा फेमस है। तो ऐसे ही जो जो स्टॉल मतलब थे, जो जो स्टेट के थे वो रिप्रेजेंट कर रहे थे। ये राजस्थान का एक स्टॉल था जहाँ पे बहुत खूबसूरत मतलब शूज़ या फिर जूते बिक रहे थे, सैंडल से लेके जूते से लेके बहुत खूबसूरत थे।
उसके बाद कश्मीर का भी स्टॉल था जहाँ पे शॉल वगैरह भी बिक रहे थे, सूट्स वगैरह भी बिक रहे थे। ये जो exibition था ना, यहाँ पे बेसिकली कपड़ों का स्टॉल बहुत सारा था। डिफरेंट डिफरेंट स्टेट का डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ कपड़ा था जो बहुत खूबसूरत थे और मटेरियल्स भी बहुत अच्छे थे। आप ये सब अगर मॉल में ख़रीदने जाओगे तो आपको बहुत पैसा खर्चना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे मॉल से भी बहुत ही कम दाम में ये सब चीज़ बिक रहे थे। यहाँ पे एक मणिपुर का स्टॉल था, तो बहुत ही कलरफुल था, हर एक स्टॉल अपने आप में बहुत खूबसूरत था। उसके बाद आपको इस exibition में घर सजाने का बहुत ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख ही सकते हो बैम्बू से जो बना हुआ हैंड क्राफ्ट चीज़ है जिसे आप बहुत ही खूबसूरती से अपना घर सजा सकते हो, वो सब चीज़ें भी अवेलेबल है। उसके बाद मैंने पहले ही कहा यहाँ पे क्लॉथ का जो वैरायटी है, कपड़े का जो वैरायटी है, उस रिलेटेड स्टॉल दुकान बहुत ज़्यादा है। उसके बाद मैं अपने स्टेट में पहुँच गई थी वेस्ट बंगाल में, जहाँ पे एक आंटी जी वो ये सेल कर रही थी। तो एक दूसरे स्टेट में आके खुद का स्टेट का एक स्टॉल देख के तो पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा और बंगाली में बात करके और भी ज़्यादा अच्छा लगा। उसके बाद यहाँ पे बेडशीट्स वगैरह बिक रही थी। ओके, मैं आपको बता देती हूँ, ये जो exibition है ये स्टिल 29 जनवरी तक है और ये हो रहा है बीजू पटनायक ग्राउंड Baramunda, जो प्ले ग्राउंड है वहाँ पे ये हो रहा है। और ये सुबह के 11 बजे से रात के 9 से 9:30 बजे तक ये ओपन रहेगा और ये स्टिल 29 जनवरी तक ही है, मतलब अगला जो संडे है वही इसका लास्ट डे है। तो अगर आप चाहें तो पहुंच सकते हैं। मैं इसका लोकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर कमेंट सेक्शन में दे दूँगी, आप चाहे तो एग्जैक्ट लोकेशन देख के जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो कप प्लेट्स वगैरह मिलता है वो सभी बिक रहे थे रीज़नेबल प्राइस में। आप चाहे तो ये भी यहाँ से ख़रीद सकते हैं। बहुत बहुत खूबसूरत चीज़ें बिक रहे थे जो नॉर्मल दुकान में या फिर मॉल में बहुत ही ज़्यादा दामों में बिकता है, लेकिन यहाँ पे उससे कम दाम में ये सब बिक रहे थे। तो यहाँ पे flower का ऑप्शन, उसके बाद जो furniture है उसका भी ऑप्शन है। तो आप लोग देखते रहिए, होपफुली आपको अच्छा लगेगा। और एक बात आपको ये बताना चाहूँगी कि यहाँ पे एक ही जो स्टेट का स्टॉल 2 से 3 ठो है, मतलब एक स्टेट का एक ही स्टॉल है ऐसा कोई नहीं है। जैसे मान लीजिए राजस्थान का अगर स्टॉल है तो वो 2 से लेके 3 ठो स्टॉल है। तो एक ही स्टॉल में जाके मतलब भीड़ करने का कोई मतलब नहीं है। आप जाओ आराम से देखो, 2-3 ठो स्टॉल का ऑप्शन है हर स्टेट का, वहाँ से आप जाके आसानी से देख सकते हो, मतलब स्टेबल होके आप देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और यहाँ पे करीबन 350 से भी ज़्यादा स्टॉल्स हैं। तो यहाँ पे जो 350 स्टॉल्स वगैरह है, अगर आपको पूरा कवर करना है, देखना है, तो मैं कहूँगी आप अपने हाथ में थोड़ा सा टाइम लेके आइए। ये fair सुबह के 11 बजे से लेके रात के 9 से 9:30 बजे तक खुला रहता है और बहुत ही वेल मेंटेन exibition है। आपको यहाँ पे आके बहुत ही अच्छा लगेगा होपफुली।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो हैंड से बना हुआ हैंड क्राफ्ट कुछ तस्वीर है जो आप खरीद सकते हो, देख सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे लोग इस पर उसके सामने खड़े होकर तस्वीर भी खींच रहे थे। तो यहाँ पे किचन का बहुत सारा ऑप्शन है, जो लोग cooking वगैरह करते हो उनको अपने खाना को अच्छी तरह से सर्व करने के लिए, सजाने के लिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। मैंने तो बहुत अच्छी तरह से देखा क्या क्या चीज़ मिल रहा था। उसके बाद ये एक स्टॉल है, यहाँ पे लकड़ियों का बहुत खूबसूरत की रिंग्स, यहाँ पे जानवर का जो मूर्ति है, जो स्टैचू है, वो सब बिक रहा था। तो मुझसे जितना बन पाया मैंने कैप्चर करने की कोशिश किया है। मैंने यहाँ का जो प्रीशियस मोमेंट मैंने गुजारा है वो आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश किया है। तो आप लोग देखते रहिए, होपफुली आपको अच्छा लगेगा। ये जो exibition या फिर fair ऑर्गेनाइज़ किया गया था ना, ये बेसिकली जो रूरल पीपल है उनको मदद करने के लिए, फिर उनको हेल्प करने के लिए ये ऑर्गेनाइज़ किया गया था। तो अगर आप यहाँ पे जाओ तो कुछ ना कुछ ख़रीदो जितना आपसे बन पाए, क्योंकि ये जो लोग हैं ये बहुत मेहनत से ये सब अपने हाथों से बनाते हैं और आशा रखते हैं कि यहाँ पे आके लोग उनसे ये सब ख़रीदेंगे ताकि उनको भी कुछ फ़ायदा हो और आप लोगों को भी अच्छा लगे। तो आप चाहे तो ख़रीद सकते हो, ऐसा कोई बात नहीं ख़रीदना ही पड़ेगा। तो आगे देखते रहिए। यहाँ पे और एक जगह भी था जहाँ पे ये लाइव exibition हो रहा था। यहाँ पे जो औरतें थी या फिर जो लड़के थे वो अपने हाथों से ये सब चीज़ लाइव बना के दिखा रहे थे। आप चाहे तो इनको ख़रीद भी सकते हो। ये बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पे जो धान होते हैं ना, बंगाली में हम जिसको धान बोलते हैं, उसे ये जगन्नाथ देव या फिर गणेश जी का मूर्ति बना के ये लोग exibition कर रहे थे, बिक भी रहे थे। आप चाहे तो ख़रीद भी सकते हो। वो 100 से लेके 150 तक ऐसा प्राइस था। तो ये बेसिकली एक और एक exibition का जगह है जहाँ पे ये हैंडमेड सब चीज़ें exibition के लिए रखे हुए थे। आप देख भी सकते हो, ख़रीद भी सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पे लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए यहाँ पे एक फंक्शन भी हो रहा था जहाँ पे डांस, सिंगिंग ये सब परफॉर्मेंस हो रहा था। यहाँ पे बहुत सारे लोग बैठ के देख भी रहे थे, लेकिन हमारा इंटरेस्ट वो फंक्शन से ज़्यादा इसके पास में जो food stall बना हुआ था उसमें ज़्यादा था। यहाँ पे सिर्फ आपको डिफरेंट डिफरेंट स्टेट का स्टॉल, मतलब कपड़े या फिर घर सजाने की जो चीज़ है उसका नहीं, खाने का भी बहुत different different type of stall मिलेगा। जैसे ये दिल्ली का एक स्टॉल है, यहाँ पे कचौड़ी, चाट वगैरह जो दिल्ली का फेमस फूड है, स्ट्रीट फूड है, वो यहाँ पे सब बिक रहा था, लस्सी वगैरह। यहाँ पे दिल्ली से लेके राजस्थान से लेके अरुणाचल प्रदेश से लेके वेस्ट बंगाल का हर स्टेट का food stall है। खास करके जो ये राजस्थान का स्टॉल है ये सबसे ज़्यादा भीड़ यहीं पे था। यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे खाने जो राजस्थान के स्ट्रीट फूड होते हैं या फिर जो फेमस फूड है वो बिक रहे थे। हम लोगों ने भी खा लिया था छोले भटूरे, 1 प्लेट 100 रुपीज़, बहुत ही टेस्टी यमी था। उसके बाद इसके पास में एक शेक का दुकान था, मिल्क शेक, मोजिटो ये सब वगैरह, मॉकटेल ये बिक रहे थे। तो हम लोगों ने वहाँ से एक स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक ले लिया था।
60 रुपीज़ उसका प्राइस था। बहुत ही यमी था, बहुत ही टेस्टी था। यहाँ पे जो खाना वगैरह स्टॉल के अंदर बिक रहे थे ना, उसका क्वालिटी क्वांटिटी बहुत ही अच्छा था। आप चाहो तो अगर आपको शॉपिंग करते करते बोर हो रहे हो तो आप यहाँ पे food stall में आके खाना खा सकते हो। उसके बाद ये पान वाले भैया के पास चले गए थे, ये एक फायर पान उनको खिला रहे थे। हम लोगों ने भी एक तो पान खाया, लेकिन वो फायर पान नहीं था, हिम्मत नहीं था फायर पान खाने का। तो ये वगैरह जो कश्मीर का स्टॉल है, राजस्थान का स्टॉल है, ये स्टॉल एक से ज़्यादा है। आप चाहो तो एकदम स्टेबल होके धीरे धीरे घूम फिर के देख के खरीद सकते हो। यहाँ पे लड़कियों का जो ज्वेलरी वगैरह का था दुकान था वो भी था। उसके बाद इस exibition के अंदर और एक exibition फील्ड था जहाँ पे ऐसे डिफरेंट डिफरेंट स्टेट का चीज़ वगैरह मिल रहा था। तो इसके अंदर भी हम पहुँच गए थे, लेकिन इसके अंदर इतना ज़्यादा भीड़ था ना कि वीडियो करना मुश्किल हो रहा था। तो यहाँ पे मैंने कुछ तस्वीर खींच लिया था आप लोगों को दिखाने के लिए। तो ये बेसिकली मुझे एक नेशनल fair टाइप लग रहा था, जैसे कि इंटरनेशनल fair होता है ना, business fairs, उस टाइप का ही कुछ लग रहा था। बहुत ही बहुत ही खूबसूरत था। मैं रिक्वेस्ट करूँगी जो अब तक जितना मतलब दिन बाकी है, आप लोग आइए यहाँ पे घूम के जाइए। ख़रीदने का कुछ मतलब ऐसा मतलब नहीं है कि आपको ख़रीदना ही पड़ेगा, लेकिन घूम के जाने से होपफुली आपको अच्छा लगेगा। और अगर आप यहाँ पे एक बार आओगे तो आप इतना खूबसूरत चीज़ देखोगे तो आपको ख़रीदने का मन होगा ही। मैंने पहले भी कहा है, जो यहाँ पे रूरल पीपल है उनको हेल्प करने के लिए ये बेसिकली fair ऑर्गेनाइज मतलब किया गया है। तो अगर आप कुछ ना कुछ खरीदोगे तो आपको भी अच्छा लगेगा, उनको भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे जो Odisha का जो ऑथेंटिक जो हाथ से बनाया हुआ चीज़ है, हैंड क्राफ्ट है, वो भी बिक रहे थे। तो मुझे तो ओवरऑल ये fair बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही खूबसूरत लगा। हमें थोड़ा और आगे जाना चाहिए था, थोड़ा पहुंचने में लेट हो गया था, लेकिन फिर भी हमने ये पूरा जो fair है, exibition है, कवर किया। पूरा स्टॉल सब घूम घूम के देखे, अच्छा लगा। तो आप लोग भी आइए। मैंने इसका लिंक, लोकेशन लिंक डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट सेक्शन में मैंने शेयर कर दिया है, आप लोग एग्जैक्ट लोकेशन देख के पहुंच सकते हो। तो ये exibition के बारे में मैंने आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन पहले ही बोल दिया है, फिर भी मैं डिस्क्रिप्शन में इसका जो डिटेल इन्फॉर्मेशन है, ये कब से स्टार्ट हुआ है, कितना दिन चलेगा, कब तक ये खुला रहता है, कब स्टार्ट होता है, सब मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगी, आप चाहे तो वहाँ से देख सकते हो। तो मैंने अपनी तरफ से कोशिश किया है कि जितना हो सके, जितना अच्छी तरह से बन पाए, मैं ये वीडियो बना के आपके साथ शेयर करूँ। मैं कोई प्रोफेशनल travel ब्लॉगर नहीं हूँ तो, लेकिन जितना मुझसे बन पाया है मैंने किया है। होपफुली आपको अच्छा लगेगा, और अगर कुछ भी भूल चूक हुई है तो मैं अपनी तरफ से माफ़ी मांगती हूँ। तो BATA MOSHLA channel का travel ब्लॉग आपको कैसा लगता है उसके बारे में अगर आप कोई भी सजेशन देना चाहे तो दे सकते हैं, ताकि मैं अपना travel ब्लॉग और भी ज़्यादा इम्प्रूव कर सकूँ। तो होपफुली आज का ब्लॉग आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा, और जिन्होंने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगी और भी अच्छा अच्छा रेसिपी ब्लॉग, travel blog देखने के लिए मेरा चैनल BATA MOSHLA को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो आज का ये exibition वाला ब्लॉग इतना ही। होपफुली मेरा आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि ये वीडियो मैंने बहुत मेहनत से बनाया है। तो मेरे साथ ये पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उनको रिक्वेस्ट है मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.